अगर इस तरह का हेल्दी dhebra आपने एक बार बना लिया तो आप इसे बार बार बनाना चाहोगे।
नमस्कार दोस्तों, Dharmis Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम ब्रेकफास्ट रेसिपी में बहुत ही हेल्दी gujarati dhebra बनाएंगे, जिसे स्पेशली विंटर में बनाया जाता है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं बनाना बहुत ही आसान विधि से gujarati dhebra रेसिपी।
dhebra बनाने के लिए एक परात या बर्तन में 1.5 कप बाजरी का आटा लेंगे। dhebra बाजरी के आटे से ही बनते हैं तो बाजरी का आटा लेना ज़रूरी है। अब उसी में 1/3 कप गेहूं का आटा भी ऐड करेंगे। गेहूं का आटा बाइंडिंग के लिए ज़रूरी है। अब 2 कप बारीक कटी हुई मेथी भी ऐड करेंगे। मेथी को मैंने अच्छे से धोकर साफ कपड़े पर बिछा दिया था ताकि सारा का सारा पानी निकल जाए। मेथी में ज़्यादा पानी की मात्रा नहीं होनी चाहिए। 1/3 कप धनिया भी ऐड करेंगे। 2 टेबलस्पून अदरक मिर्ची की पेस्ट, 1.5 टेबलस्पून तिल, 1.5 टीस्पून अजवाइन को हाथ से थोड़ा सा मसल कर ऐड करेंगे। 1 टीस्पून भुना हुआ जीरा पाउडर, आधी टीस्पून काली मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून हल्दी, आधी टीस्पून हींग और यहाँ मैंने 1.5 टेबलस्पून गुड़ को 2 टेबलस्पून पानी में भिगो लिया था, वो भी ऐड करेंगे। नमक स्वादानुसार ऐड करेंगे और 1 टेबलस्पून घी भी ऐड करेंगे। अब सभी सामग्री को अच्छे से मिला लेंगे। अब ज़रूरत के हिसाब से दही डालते जाएंगे और मिलाते जाएंगे। हमें आटा दही से ही लगाना है, इसलिए दही फ्रेश ही यूज़ कीजिए। खट्टा दही होगा तो dhebra भी खट्टा बनेगा। dhebra का टेस्ट थोड़ा सा खट्टा और थोड़ा सा मीठा होता है, तो गुड़ ऐड करना ज़रूरी है। अगर आपको dhebra में मीठा टेस्ट पसंद नहीं है तो आप गुड़ स्किप कर सकते हो। और आटा भी ना ज़्यादा नर्म ना ज़्यादा सख्त होना चाहिए। तो यहाँ हमारा dhebra बनाने के लिए आटा तैयार है। आधा टेबलस्पून घी डालकर थोड़ा सा मसल लेंगे। dhebra में घी का यूज़ ही होता है, आप चाहे तो तेल भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ हमारा मसला हुआ आटा तैयार है। आटे से 10 समान लुइया तोड़ लेंगे। अब सूखा आटा लगाकर dhebra बेल करके तैयार करेंगे। dhebra को हमें पराठा जितना मोटा बेलना होगा। बाजरी का आटा है और हमने मेथी भी ज़्यादा ऐड की है तो किनारे फटेंगी। आप इस तरह से बड़ी सी कटोरी की सहायता से किनारे कट कर सकते हो ताकि हमारे सभी dhebra समान दिखे। समान विधि से सभी dhebra बना लेंगे।
अब गर्म तवा पर थोड़ा सा घी स्प्रेड करेंगे और dhebra को सेक लेंगे। गैस की आंच मध्यम रखेंगे। अब दोनों बाजू घी लगाकर पलट पलट कर सुनहरा होने तक सेक लेंगे। जब हम dhebra को घी में सेकते हैं तो उसमें अच्छी सी खुशबू आती है और वो बहुत ही अच्छा लगता है। आप चाहे तो इसे तेल में भी सेक सकते हो, लेकिन dhebra का टेस्ट घी में ही अच्छा लगता है। समान विधि से मैंने सभी dhebra बना लिया है। देखकर ही लगता है ना दोस्तों कि हमारा dhebra बहुत ही अच्छा बना है। गर्मा गर्म dhebra पर आप थोड़ा सा घी भी स्प्रेड कर सकते हो और इसे चाय, अचार या फिर दही के साथ खा सकते हो। दोस्तों, इस हेल्दी dhebra की रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा।
दोस्तों, वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। मैं धर्मी फिर मिलूंगी ऐसी ही आसान सी रेसिपी के साथ।